मैं Ranvijay Pandey, Deoria senior secondary school Deoria की ऑनलाइन कक्षा में आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आइए आज हम लोग कक्षा सात संस्कृत रूचिरा के अंतर्गत आने वाले षष्ठ पाठ है, छठे पाठ सदाचार है सदाचार पाठ की व्याख्या का अध्ययन करते हैं। तो देखिए, आप लोगों के पाठ का शीर्षक है सदाचार। सदाचार माने अच्छा आचरण, अच्छा व्यवहार, उत्तम व्यवहार। सत आचरणम सदाचार है मतलब अच्छा आचरण, अच्छा व्यवहार ही व्यक्ति को सदाचार के रास्ते पर ले जाता है, अर्थात सदाचारी व्यक्ति बनता है। सदाचार मीन्स ही हुआ अच्छा उत्तम आचरण, अच्छा व्यवहार। तो चलिए, यह नीति के कुछ श्लोक के माध्यम से यह हम लोगों को बताया गया है कि किसके साथ किसका कैसा व्यवहार करना चाहिए, कैसे रहना चाहिए, हमको आलस्य करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये सारी बातें जो है श्लोक के माध्यम से हम लोगों को बताई गई है। आइए हम इस इस पाठ का अध्ययन करते हैं। तो पहला श्लोक है, आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपु न अस्य उद्यम समो बंधु कृत्वा यम न अवसीदति। देखिए, स्वकार्यम अद्य कुर्वीत, स्वकार्यम अद्य कुर्वीत पूर्वाहे च प्राहिकम न ही प्रतीक्षते मृत्यु कृतमस्य नावा कृतम। अगला श्लोक, सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात ना ब्रूयात सत्यम अप्रियम प्रियम च नानृतम ब्रूयात ये सह एष धर्म सनातन, एष धर्म सनातन। आगे देखेंगे फोर्थ श्लोक, चौथे श्लोक को कि सर्वदा व्यवहारे स्यात् औदार्यम सत्यता तथा ऋजुता मृदुता च अपि कौटिल्यम ना कदाचनम, ना कदाचनम। अगला श्लोक है, श्रेष्ठ जन्म गुरुम च अपि मातरम पितरम तथा, श्रेष्ठ जन्म गुरुम च अपि मातरम पितरम तथा मनसा कर्मणा वाचा सेवेत सततम सदा, सेवेत सततम सदा। मित्रेण कलहम कृत्वा न कदापि सुखी जनः इति ज्ञात्वा प्रयासेन, इति ज्ञात्वा प्रयासेन तदेव परिवर्जेत। तो ये आपका वाचन हो गया। देखिए श्लोक है, ये गेय काव्य है, गेय है, तो इसलिए इसका सस्वर वाचन भी करना आवश्यक है। तो आइए हम इसका एक बार फिर सस्वर वाचन कर लेते हैं, फिर इसकी व्याख्या का अध्ययन करेंगे। तो आलस्यम ही मनुष्याणां शरीरस्थो महानिरिपुः नास्योद्यम समो बंधो कृत्वा यं नावसीदति। स्वकार्यम् अद्य कुर्वीत पूर्वाहे च प्राहिकं न हि प्रतीक्षते मृत्युः कृतमस्य नावा कृतम्।
सत्यं ब्रूयात् प्रियं ब्रूयात् न ब्रूयात् सत्यम अप्रियं प्रियं च नानृतं ब्रूयात् एष धर्म सनातनः। एष धर्मः सनातनः। सर्वदा व्यवहारे स्यात् औदार्यं सत्यता तथा ऋजुता मृदुता मृदुता च अपि कौटिल्यं न कदाचन। श्रेष्ठ जनं गुरुं च अपि मातरं पितरं तथा कर्म मनसा कर्मणा वाचा सेवेत सततं सदा। मित्रेण कलहं कृत्वा न कदापि सुखी जनः इति ज्ञात्वा प्रयासेन तदेव परिवर्जयेत। देखिए, अब हम पहले श्लोक का व्याख्या का अध्ययन कर रहे हैं। देखिए, आलस्यम ही मनुष्याणाम, आलस्य ही माने है मनुष्याणाम, मनुष्य के शरीरस्थो शरीर में स्थित महा माने सबसे बड़ा, रिपु माने शत्रु, रिपु माने शत्रु या दुश्मन। आलस्य ही मनुष्य के शरीर में स्थित सबसे बड़ा शत्रु है। पहले श्लोक का अन्वय हो गया कि आलस्यम ही मनुष्याणाम, आलस्य ही मनुष्याणाम मनुष्य के शरीरस्थो शरीर में स्थित महान माने सबसे बड़ा, महान माने बड़ा, रिपु माने शत्रु। देखिए, ना अस्य उद्यम समूह, देखिए एक में लिखा हो ना अस्य, अस्य उद्यम समो बंधु कृत्वा यम ना अवसीदति। देखिए, ना माने नहीं, अस्य उद्यम समूह माने उद्यम के समान, इस उद्यम माने परिश्रम, उद्यम मीन्स परिश्रम, समूह माने समान, बंधु माने भाई या मित्र भी कर सकते हैं। कृत्वा करके यम ना अवसीदति, यम माने जो, ना माने नहीं, अवसीदति माने दुखी होता, करके जो दुखी नहीं होता। तो देखिए इसकी संपूर्ण व्याख्या इस श्लोक की। तो कह रहे हैं आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महानिरिपु। आलस्य, आलस्य मतलब किसी कार्य को विलंब से करना या किसी कार्य को करने से आनाकानी करना। जैसे आप लोगों को कह दिया जाए कि ये चैप्टर याद कर लीजिए, नहीं सर आज नहीं कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, नहीं करेंगे, तो ये क्या है? ये आलस्य है। जैसे मम्मी ने कहा ये काम कर लो, तो नहीं नहीं मम्मी मैं नहीं करूँगी, या कल करूँगी, अभी करूँगी, ये विलंब से कार्य करना ही आलस्य है या ना करना ही आलस्य कहा जाता है। ठीक है, आलस्य ही मनुष्याणाम, मनुष्य के शरीरस्थो, शरीर में स्थित महान रिपु, सबसे बड़ा शत्रु है। देखिए कह रहे हैं मनुष्य के शरीर में स्थित आलस्य ही सबसे, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। मनुष्य के शरीर में स्थित आलस्य ही उस मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु होता है। ना अस्य उद्यम समूह, देखिए कह रहे हैं मतलब उद्यम के समान, परिश्रम के समान कोई भाई नहीं है या बंधु या मित्र नहीं। ना अस्य उद्यम, उद्यम माने परिश्रम, परिश्रम के समान ना माने नहीं, मतलब अस्य मतलब कोई भाई नहीं है, परिश्रम के समान कोई भाई नहीं है। इसलिए परिश्रम करके कृत्वा यम ना अवसीदत, परिश्रम करके, कर कृत्वा माने करके, यम ना अवसीदत, व्यक्ति कभी दुखी नहीं होता। परिश्रम करके कभी दुखी नहीं होता। क्या दुखी होता? होते हैं कुछ बच्चे, क्योंकि अगर दो घंटे पढ़ लिए तो मम्मी से बोलते हैं, मम्मी आज मैंने बहुत मेहनत किया, दो घंटे पढ़ा, तो वो दुखी हो रहे हैं। तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए, व्यक्ति को दुखी नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसने परिश्रम किया। परिश्रम कैसा, उसका भाई के समान है, अर्थात तो उसका परीक्षा में उसका साथ देने वाले के समान है उसका परिश्रम। इसलिए ना अस्य उद्यम समो बंधु कृत्वा यम ना अवसीदत, इसलिए व्यक्ति को जो है परिश्रम के समान व्यक्ति का कोई भाई नहीं है, इसलिए परिश्रम करके व्यक्ति को ना अवसीदत, दुखी नहीं होना चाहिए। अवसीदत माने दुखी होना, ना खुश होना, तो व्यक्ति को परिश्रम करके दुखी नहीं होना चाहिए। तो एक ही श्लोक क्लियर हो गया आप लोगों का। आलस्य ही मनुष्य के शरीर में रहने वाला सबसे बड़ा शत्रु है, और परिश्रम जो है, परिश्रम के समान उसका कोई भाई नहीं, इसलिए परिश्रम करके व्यक्ति को दुखी नहीं होना चाहिए। क्लियर। अगला, स्वकार्यम अद्य कुर्वीत पूर्वाहे च अपराहिकम। स्व माने आने वाले कल को, आने वाले कल को स्व कहा जाता। कार्य माने कार्य, अद्य माने आज, कुर्वीत माने कर लेना चाहिए, कुर्वीत मीन्स कर लेना चाहिए। देखिए कह रहे हैं पूर्वाहे च अपराहिकम, पूर्वाहे अपराहिकम, पूर्वाहे माने दोपहर के बाद, पूर्वाहे माने दोपहर के बाद के समय को पूर्वाह काल कहा जाता है, पूर्वाहन काल कहा जाता है। और अपराहिकम, अपराहिकम मतलब दोपहर के पहले के समय को अपराहिकम कहा जाता है। ठीक, नहीं प्रतीक्षते, नहीं माने नहीं, प्रतीक्षते माने प्रतीक्षा करती है, इंतजार, वेट।
मृत्यु मृत्यु कृतमस्य किया गया है कि ना, ना माने नहीं, वह कृतम जो कार्य करने के लिए था वो किया गया है कि नहीं। देखिए इसका, इसकी व्याख्या देखते हैं कि स्वकार्यम अद्य कुर्वीत, स्वकार्यम अद्य कुर्वीत मतलब जो कार्य कल करना है, जो कार्य कल करना है उस कार्य को आज ही कर लेना चाहिए। जो कार्य कल करना है उस कार्य को आज ही कर लेना चाहिए। क्यों कर लेना चाहिए? पूर्वाहे च अपराहिकम, और जो कार्य दोपहर के बाद करना है उसको दोपहर के पहले ही कर लेना चाहिए। व्यक्ति को इसमें, इस श्लोक में बताया गया है कि व्यक्ति को हमेशा अपने कार्य पर तत्पर रहना चाहिए, अपने कार्य में प्रमाद आलस्य नहीं करना चाहिए, वो टालना नहीं चाहिए किसी कार्य को। जो कार्य करना है, जो कार्य आज करना है उस कार्य को आ, जो कार्य कल करना है उसको आज कर लेना चाहिए, और जो दोपहर के बाद करना है उसको, उस कार्य को दोपहर के पहले कर लेना चाहिए। क्यों कर लेना चाहिए? तो कहते हैं नहीं प्रतीक्षते मृत्यु, क्योंकि मृत्यु किसी की प्रतीक्षा नहीं करती, मृत्यु किसी का वेट, किसी का इंतजार नहीं करती है। वो ये नहीं देखी, देखती है कृतमस्य ना वा कृतम, कि उसने वह कार्य किया है कि नहीं किया, उसने वह कार्य किया है कि नहीं किया है। कबीरदास जी का भी एक दोहा आता है, उन्होंने भी लिखा है कि आ, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करोगे कब, पल में परलय होएगी बहुरी करोगे कब। तो ये श्लोक उसी पर आधारित है, एकदम सेम, कि स्वकार्यम अद्य कुर्वीत, जो कार्य कल करना है उस कार्य को आज कर लेना चाहिए, और जो दोपहर के बाद करना है उसको दोपहर से पहले करना चाहिए। क्योंकि नहीं प्रतीक्षते मृत्यु, क्योंकि मृत्यु किसी की प्रतीक्षा नहीं करती है। कृतमस्य ना वा कृतम, कि इसने यह कार्य किया कि नहीं किया। अगले श्लोक को देखते हैं। सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात ना ब्रूयात सत्यम अप्रियम, प्रियम च नानृतम ब्रूयात एष एष धर्म सना, एष एष धर्म सनातन। तो देखिए, सत्यम ब्रूयात सत्य बोलना चाहिए, प्रियम ब्रूयात प्रिय बोलना चाहिए। किसी के साथ जो कर्कश वाणी में नहीं बात करना चाहिए।
हमेशा व्यक्ति को अपने जीवन में हमेशा सत्य बोलना चाहिए और प्रिय बोलना चाहिए। क्या बोलना चाहिए? सत्य बोलना चाहिए और प्रिय बोलना चाहिए। प्रिय कैसा? मतलब किसी के साथ कटुता, कटुवाणी में बात नहीं करनी चाहिए, कि कर्कश वाणी में, कि वह व्यक्ति को जो है, व्यक्ति के हृदय में बात लगे, ऐसी बात नहीं बोलनी चाहिए। आगे, ना ब्रूयात सत्यम अप्रियम, कह रहे हैं ना माने नहीं, ब्रूयात माने बोलना चाहिए, सत्यम अप्रियम, सत्य हो और अप्रिय हो, ऐसी बात नहीं बोलनी चाहिए। जैसे सत्य अप्रिय बात को कैसे कि ये सब, ये सत्य है कि व्यक्ति जो इस पृथ्वी पर, जो इस धरती पर जो जीव जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है, ये सत्य है। और मृत्यु निश्चित है, ये भी सत्य है। किंतु अगर उसी को कह दिया जाए कि जा, जाइए तुम्हारी मृत्यु हो जाए, तो ये कैसा है? ये सत्य, सत्य और अप्रिय है, सत्य और अप्रिय है। किंतु सत्य तो है, मृत्यु ध्रुव निश्चित है, किंतु तुम मर जाओगे, तुम मर जाओगे, ये जो है ये अप्रिय है, ये अप्रिय है। तो इसलिए कह रहे हैं सत्यम ब्रूयात, सत्य बोलना चाहिए, प्रियम ब्रूयात, प्रिय बोलना चाहिए, ना ब्रूयात सत्यम अप्रियम, और अप्रिय सत्य नहीं बोलना चाहिए, अप्रिय सत्य नहीं बोलना चाहिए कि जाइए तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी, ये नहीं बोलना चाहिए, ये अप्रिय सत्य है। कि सत्य तो है, मृत्यु सबकी होगी, कि मृत्यु हो जाएगी, ये नहीं बोलना चाहिए, ये अप्रिय सत्य है। मैं अप्रिय सत्य समझा रहा हूँ कि अप्रिय सत्य क्या होता है कि जाइए तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी, ये क्या है? ये अप्रिय सत्य है। और सत्य क्या है? सत्य यह है कि मृत्यु ध्रुव निश्चित है, सबकी, हमारी तुम्हारी सबकी जो है मृत्यु तो एक दिन, एक ना एक दिन ध्रुव निश्चित है, मृत्यु तो एक ना एक दिन होगी ही, किंतु आज तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी, ये जो है अप्रिय, सत्यम अप्रियम है, ये अप्रिय सत्य है, ये नहीं बोलना चाहिए। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं। तो आइए देखते हैं अगला, अगली पंक्ति, प्रियम च नानृतम ब्रूयात। प्रिय, प्रियम, प्रिय हो और झूठ हो, प्रिय हो और झूठ हो ऐसा नहीं बोलना चाहिए, झूठा प्रिय नहीं बोलना चाहिए। कहने का आशय है प्रियम च नानृतम, नानृतम नानृतम माने होता है झूठ, असत्य। नानृतम माने असत्य। प्रियम च नानृतम नानृतम ब्रूयात, कह रहे हैं प्रिय झूठ नहीं बोलना चाहिए, प्रिय झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये भी है कि मतलब कहीं हँसी मजाक में भी जो है वह आप आप झूठ नहीं बोलना चाहिए, आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए। प्रिय तो है, यद्यपि प्रिय है, फिर भी आपको यह जो है असत्य है तो इसका भाषण नहीं करना चाहिए, इसका संभाषण नहीं करना चाहिए। ऐसा धर्म सनातन है, ऐसा ऐसा धर्म है सनातन है, यह सनातन धर्म जो इस प्रकार का आचरण करता है वह सनातन धर्म के आचरण, सनातन धर्म का आचरण करता है। तो कहते हैं सनातन मतलब पहले से चला आ रहा जो जो अच्छाई है, जो सनातन धर्म उसी को कहा जाता है जो धर्म पहले से ही चला आ रहा है। तो महर्षियों की, ऋषियों, महात्माओं की परंपरा रही है कि वह कभी सत्य नहीं बोलते थे, अप्रिय सत्य नहीं बोलते थे, सत्य हमेशा कभी झूठ नहीं बोलते, क्षमता मैंने सत्य कहा, कभी वह झूठ नहीं बोलते थे और कभी वह असत्य या अप्रिय सत्य नहीं बोलते थे। आगे देखिए, प्रियम च नानितम ब्रूयात ऐसा धर्म सनातन। प्रिय हो और झूठ हो, इस प्रकार जो है यही सनातन धर्म होता है। आगे देखें, सर्वदा व्यवहारे स्यात् औदार्यम सत्यता तथा ऋजुता मृदुता चापि कौटिल्यम ना कदाचन। अब देखिए यहाँ यहाँ बताया गया है कि किसके साथ व्यवहार कैसा करना चाहिए, हमेशा सबके साथ किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए। तो यहाँ जो है उन व्यवहारों की चर्चा की गई है। सर्वदा व्यवहारे स्यात्, सर्वदा माने हमेशा, व्यवहार माने व्यवहार में, स्यात् माने हो, औदार्य उदारता, सत्यता सत्यता होनी चाहिए, सत्य होना चाहिए, ऋजुता सरलता, मृदुता कोमलता, मृदुता माने कोमलता, च अपि और भी, कौटिल्यम ना कदाचन कुटिलता, कदाचन माने कभी नहीं, ना माने नहीं। तो देखिए यहाँ बता रहे हैं कि सर्वदा व्यवहारे स्यात्, हमेशा व्यवहार में होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? औदार्यम सत्यता तथा उदारता और सत्यता होनी चाहिए, सरलता होनी चाहिए, कोमलता होनी चाहिए, सरलता होनी चाहिए, कोमलता होनी चाहिए। कौटिल्यम ना कदाचन, कुटिलता कभी नहीं होनी चाहिए। व्यवहार में कुटिलता नहीं होनी चाहिए। टेढ़ापन, कुटिलता माने किसी के साथ जो है दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए। यहाँ बताया गया है कि किसी के साथ जो है दुर्व्यवहार, बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए। सबके साथ उदारता का व्यवहार करना चाहिए, सत्यता का व्यवहार करना चाहिए, सरलता का व्यवहार करना चाहिए, कोमलता का व्यवहार करना चाहिए, किंतु कुटिलता का व्यवहार कदाचनम कभी भी नहीं करना चाहिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। आज हम इस पाठ की व्याख्या इतना ही यहीं पर समाप्त करते हैं और अगली वीडियो में अगले श्लोक की व्याख्या। तो बहुत बहुत धन्यवाद।